Hello friends, class 10th IT में आज हम बात करने वाले हैं अपने यूनिट नंबर वन यानी कि डिजिटल डॉक्यूमेंट के एक और टॉपिक को लेकर के। दोस्तों आज मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ कि Libre Office Writer को यूज करते हुए हम लोग Templates कैसे क्रिएट कर सकते हैं, पहले से बने हुए Templates हैं तो उनको हम कैसे यूज कर सकते हैं, और इसके साथ साथ दोस्तों अगर हम अपने कोई डॉक्यूमेंट्स बनाते हैं जिसके थ्रू हमने उसको Templates कन्वर्ट किया है तो उस Templates को बाद में हम कैसे अपडेट कर सकते हैं, कैसे हम उसको डिलीट कर सकते हैं, कैसे हम उसको डिफॉल्ट कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स हैं। पहले बात कर लेते हैं Templates आखिर होता क्या है। तो कई बार क्या होता है दोस्तों, हम लोगों को रिक्वायरमेंट होती है अपने डॉक्यूमेंट्स को क्रिएट करने की। उस डॉक्यूमेंट्स में सारी चीजें हम अपने हिसाब से लगाएं, जैसे बैकग्राउंड कलर, फॉन्ट की साइज, फॉन्ट का कलर, लोगो, ये सब कुछ। और अगर हम चाहें तो पहले से बने हुए कुछ Templates को डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से अपने कंटेंट को ऐड कर सकते हैं। सपोज मुझे अपना एक रिज्यूमे बनाना है तो मैं क्या करूंगा, या तो पूरा रिज्यूमे खुद बनाऊं या नहीं तो नेट पे जाऊंगा, कोई Templates डाउनलोड कर लूंगा और उस Templates में जहां नाम लिखना है, क्वालिफिकेशन लिखना है या ऐसी और इंफॉर्मेशन डालनी है लाइक कॉन्टैक्ट नंबर या अपनी दूसरी डिटेल्स, तो वो आप सिंपल सा ऐड करते। तो उसके लिए आपने क्या यहाँ पे यूज किया है, Templates. ऐसे ही अगर आप बर्थडे कार्ड बनाना चाहते हैं तो आप कोई टेम्पलेट डाउनलोड कर सकते हैं और उसके अंदर आप यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं। तो ये जो आप देख रहे हैं, इसी आपके पास ऐसा डॉक्यूमेंट जो आप डाउनलोड करके डायरेक्ट यूज कर रहे हैं, वो आपके पास क्या होता है, एक टेम्पलेट। तो Templates जो हैं वो राइटर में या MS Word में आप अपने अकॉर्डिंग खुद भी क्रिएट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर देखेंगे Libre Office Writer में हम कैसे अपना एक टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं। खैर, इसके साथ साथ दोस्तों कुछ टेम्पलेट से रिलेटेड कुछ और टॉपिक्स भी हैं जो अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो Templates क्या होता है, प्री डिफाइंड Templates कौन कौन से होते हैं, उनको कैसे हम यूज कर सकते हैं, कैसे अपना खुद का Templates बना सकते हैं, हम लोग यहाँ पर कैसे अपने Templates को अपडेट या मॉडिफाई कर सकते हैं और साथ में उसको कैसे हम लोग मैनेज कर सकते हैं। ये छोटे-छोटे से टॉपिक्स है जो हम लोग साथ-साथ में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं आखिर टेम्पलेट होता क्या है। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट बात है, टेम्पलेट क्या होता है। मैंने आपसे कहा था पहले से बना हुआ एक डॉक्यूमेंट है जिसमें आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। जैसे मैंने कहा था रिज्यूमे है तो मैं अपना नाम वगैरह लिख दूंगा, बाकी सब कुछ पहले से बना हुआ है। बर्थडे कार्ड का बोला था तो मैंने कहा था वो पहले से बना हुआ है, आप अपने हिसाब से अपना कंटेंट डाल सकते हैं। तो इसको अपन बोलते हैं प्री डिजाइन डॉक्यूमेंट। कई बार हम लोग इसको प्री डिफाइंड भी बोलते हैं, ठीक है, प्री डिफाइंड या प्री डिजाइंड डॉक्यूमेंट कह सकते हैं। तो in LibreOffice Writer a template is a pre designed document, मतलब पहले से डिजाइनिंग उसकी कंप्लीट है, आप सिंपल अपने कंटेंट को डालें, ठीक है। That can be used as a starting point for creation a new document. तो जब भी आप अपना एक नया डॉक्यूमेंट बनाते हैं उसमें जो डिजाइनिंग का पार्ट है वो आपका पहले से हो चुका है, आप सिंपल सा अपना कंटेंट डाल दीजिए और आप आगे चले। It contains pre defined elements, आप पहले से ही उसके अंदर कुछ डाल के रखा है आपने, जैसे कि स्टाइल्स क्या होंगी, फॉन्ट्स क्या होगा, फॉर्मेटिंग क्या होगी, उसका हेडर एंड फुटर क्या होगा और कुछ दूसरे डॉक्यूमेंट सेटिंग्स भी आप यहाँ रख सकते हैं। Using templates helps ensure consistency across similar documents and can save time when creating repetitive documents. जैसे मैं यहाँ एक एग्जांपल ले रहा हूं कि सपोज मेरे पास कोई रिपोर्ट है, एक रिपोर्ट मैंने पहले से बना रखी है, उसी रिपोर्ट को यूज करके अब मुझे एक नई रिपोर्ट और बनानी है। तो उसका डॉक्यूमेंट्स का जो बैकग्राउंड है या स्टाइल है या कलर है, मुझे सब कुछ वही चाहिए। तो मैं उस रिपोर्ट्स नाम से क्या कर सकता हूँ, अपना एक टेम्पलेट बना दूं ताकि मैं अगली बार सीधे ही उसको यूज कर सकता हूँ या लेटर्स बना सकता हूँ या इनवॉइस बना सकता हूँ। आप जैसे लेटर हेड्स वगैरह होते हैं वो भी हम लोग यहाँ क्रिएट कर सकते हैं। एक एक करके हम उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। इसी तरीके से using a pre defined templates, अगर पहले से कुछ टेम्पलेट्स आपके पास अवेलेबल है, हालांकि Libre Office Writer में लिमिटेड होती है, आप बाद में उसको डाउनलोड कर सकते हैं या खुद भी क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम कैसे उसको यूज करते हैं, इसके लिए क्या करना है दोस्तों, आपको फाइल मेन्यू में जाना होता है। फाइल मेन्यू में जाते हैं तो आपके पास आता है न्यू, और न्यू में सबसे नीचे आप देखते हैं आपको मिलता है टेम्पलेट्स। इस पे क्लिक कर देंगे तो आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स आएगा, उसमें से आप अपनी पसंद की कोई भी टेम्पलेट्स को चूज कर सकते हैं। इसकी शॉर्टकट भी है control plus shift plus N, आप यहाँ से भी इसको चूज कर सकते हैं और साथ में आप चाहें तो इसको यूज कर सकते हैं स्टैंडर्ड टूल बार से भी। तो इसके लिए मैं क्या कर लेता हूँ दोस्तों, यहाँ पर जाता हूँ सबसे पहले राइटर में। मैंने राइटर स्टार्ट कर दिया है। राइटर में आ जाने के बाद मैं यहाँ से दो तीन जगह है जहां से मैं इसको यूज करने वाला हूँ। एक तो है दोस्तों यहाँ स्टैंडर्ड टूल बार, इसमें देखेंगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा टेम्पलेट्स, ये रहा, ठीक है, यहाँ से आप चूज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो आपको मिल जाएगा यहाँ फाइल, फाइल के अंदर ऑप्शन है न्यू, न्यू के अंदर में भी आपको देखेंगे तो मिल जाएगा फाइल, फाइल में न्यू और न्यू में आपको नीचे मिल जाता है टेम्पलेट्स, आप यहाँ से भी इसको चूज कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप चाहें तो आप इसकी शॉर्टकट भी यूज कर सकते हैं, कंट्रोल शिफ्ट और एन, तो इससे भी आपके सामने टेम्पलेट विंडो आ जाएगी। पहले से बने हुए कुछ टेम्पलेट से आप उसको यूज कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर दोस्तों यूज करना चाह रहा हूँ, यहाँ पर एक मॉडर्न बिजनेस लेटर है, इसको मैं यूज कर लेता हूँ। जैसे इस पर डबल क्लिक करेंगे आपके सामने आ जाएगा। आप यहाँ पर सेंडर्स का name, company name, address, street, जो भी उसका एड्रेस है वो लिख दें। डेट आपके सामने आ चुकी है। यहाँ टाइटल वगैरह लिख दीजिए, डियर के बाद क्या लिखना चाहते हो और यहाँ क्या कंटेंट डालना चाहते हो। सेंडर का नेम बता दीजिए, यहाँ आप अपनी कंपनी का लोगो लगा सकते हैं। तो इस तरीके से क्या है कि हमारे पास पहले से एक डॉक्यूमेंट्स बना हुआ पड़ा है, हम सीधा सीधा इसमें कंटेंट डाल दें, हमारा डॉक्यूमेंट रेडी हो जाएगा, ठीक है। एक तो आपके पास है टेम्पलेट्स, सीधे सीधे आप इसको यूज कर सकते हैं। इसी तरीके से जैसे ये टेम्पलेट्स आपके पास बना हुआ है, सपोज कि यहाँ मैं जाकर के लिखना चाहता हूँ किसी का नाम, ठीक है, तो मैं यहाँ जाके लिख देता हूँ डियर, सपोज किसी का नाम था राहुल, ठीक है, मैंने यहाँ जाके लिख दिया राहुल। और यहाँ पर इसी तरीके से मुझे इसके अंदर कुछ लिखना था कंटेंट, जैसे this is to inform that something कुछ, तो जो भी आपको यहाँ लिखना है इसमें आप अपने पैराग्राफ्स लिख सकते हैं, ठीक है। We are looking forward to hearing from you soon, ये आप लिख सकते हैं, योर सिंसियर लिख सकते हैं और यहाँ आप अपना नाम भी लिख सकते हैं। जैसे मैं अपना लिख देता हूँ लाइक सुरेंद्र, ठीक है, इस तरीके से आपने मेंशन कर दिया। यहाँ अगर आप अपनी कंपनी का कोई लोगो लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, सिंपल है, इंसर्ट में भी जा सकते हैं। इंसर्ट में आपके पास आ जाता है इमेज। इमेज आपके पास जो कोई भी बनी हुई पड़ी हो वो आप यहाँ से चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पर कोई एक इमेज हो सकती है कंप्यूटर में, मैं एक बार उसको देख लेता हूँ। सपोज ये रहा, तो ये मैंने एक लोगो लिया है और इस लोगो को मैं यहाँ से थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ और इस लोगो को अपने हिसाब से यहाँ पर मैनेज कर लेता हूँ, ठीक है।
तो ये एक मैंने अपने हिसाब से एक डॉक्यूमेंट्स क्रिएट कर दिया है। बाकी आप इसमें और भी चाहें तो कुछ चेंजेस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सिंपल सा आपने क्या कर दिया, एक डॉक्यूमेंट बनाया। क्या यूज करा इसके लिए आपने, टेम्पलेट। इस डॉक्यूमेंट को सेव कर देंगे, आप इसका जो भी नाम रखना चाहें रख सकते हैं। जैसे मैं इसका नाम सैंपल वन टू रख देता हूं और हमने अपनी एक फाइल बना दी सैंपल वन टू नाम से। किसको यूज किया है, Templates को। अब हमने यहाँ पर यह देखा है कि Templates को कैसे हम लोग यहाँ पर यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये टॉपिक था यूजिंग अ प्री डिफाइंड Templates, पहले से बने हुए हैं उसको यूज करना है। क्या करा है, open LibreOffice Writer, click on file menu, और यहाँ पर हम लोग गए हैं। फाइल मेन्यू में ऑप्शन था न्यू, न्यू में था Templates. Templates पे जैसे ही क्लिक करा आपके सामने यू सी, ठीक है, you will see a list of available templates, you can browse your by categories. आप अपनी कैटेगरीज के हिसाब से अपने Templates चूज कर सकते थे। Select the template you want to use the and click open, आप उस पर क्लिक कर सकते हैं। क्या करा था दोस्तों, control plus shift plus N use करा और आप यहाँ पर अपने हिसाब से अपनी पर्टिकुलर कैटेगरी के हिसाब से भी अपने Templates को चूज कर सकते। तो वो टेम्पलेट अगर है दिखा देगा, अदरवाइज मैं ऑल करके सारे के सारे यहाँ से यूज कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये समझ में आ गया होगा। इसके बाद अपने पास क्या आता है, क्रिएटिंग अ टेम्पलेट। अगर आप अपने खुद का एक टेम्पलेट बनाना चाहते हैं, जैसे ये तो पहले से बने हुए थे, अब मैं चाहता हूं मेरे बिजनेस में इस टाइप के Templates की जरूरत पड़ेगी, तो वो टेम्पलेट मैं पहले से बना के रख सकता हूँ। क्या करना होता है उसके लिए, तो सिंपल अपना एक डॉक्यूमेंट बना दीजिए। बस आप उसको कंट्रोल एस करके सेव नहीं करें। आप उसको सेव करने के लिए क्या करेंगे, फाइल में जाएंगे, ऑप्शन है आपके पास। जैसे जनरली अपन क्या करते हैं, सेव बटन पे क्लिक करते हैं। आपको कहाँ जाना है, Templates में, और Templates में ऑप्शन आएगा सेव एज Templates, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो क्या करता हूं मैं यहाँ पर, ये जो एक मेरा एक नया डॉक्यूमेंट है, ठीक है, कंट्रोल एन कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं दोस्तों वही सब कुछ यूज करना चाहता हूँ, जैसे कि ये एक लोगो था, ठीक है, मैं इसको कॉपी करके यहीं पे ले आता हूँ। इस लोगो को मैं रखना चाहता हूँ इस जगह पर, सपोज यहाँ ले लेता हूँ, ठीक है। इसके साथ साथ मैं इसमें लिखना चाह रहा हूँ ScoreShala, इस तरीके से। ScoreShala जो मैं लिख रहा हूँ इसकी फॉन्ट की साइज भी मैं बढ़ाना चाहता हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से इसकी साइज बढ़ा दूं मैं। इसको मैं बोल्ड करना चाहता हूँ, इसको मैं यहाँ से कलरफुल करना चाहता हूँ, इसको मैं लोगों को थोड़ा इसके आगे सेट कर लेता हूँ, यहाँ पर थोड़ा स्पेस दे देता हूँ ऐसे। इसके साथ साथ दोस्तों मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि एक नीचे लाइन बनी आ जाए, तो शेप में जा सकते हैं आप, लाइन में जा सकते हैं और एक सिंपल सी लाइन आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं इस तरीके से। एक लाइन बन गई, इस लाइन को थोड़ा सा मैं और मैनेज कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये अपने पास एक लाइन आई है, ठीक है, इस तरीके से। और इसको मैं थोड़ा सा अगर क्रॉप वगैरह भी अगर आप करना चाहें तो खैर वो भी कर सकते हैं, मैं इसको इतना ही मैनेज कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ नीचे आने के साथ साथ यहाँ पर अपना फ़ोन नंबर या और भी अगर कुछ इन्फॉर्मेशन आप डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर कुछ कॉन्टैक्ट डिटेल्स डाल देता हूँ, ठीक है। जैसे कि सपोज मैं यहाँ जाके लिख देता हूँ नाइन एट, ठीक है, seven eight seven eight nine eight seven eight, ऐसे ही कोई एक नंबर डाल देता हूँ रैंडमली।
और ये मैं चाहता हूँ जब भी मैं अपना एक डॉक्यूमेंट यूज करूँ उसमें ये तो लिखा आई आई, बाकी आपको आगे जो भी लिखना है या रेफरेंस नंबर या जो भी आपको डालना है डाल दो। ये तो मुझे चाहिए चाहिए। इसमें अगर आप बॉर्डर वगैरह जो भी आप अप्लाई करना चाहते हैं वो भी आप यहाँ पर मैनेज कर सकते हैं। जैसे फॉर्मेट में जा सकते हैं, पेज स्टाइल्स पे जा सकते हैं और यहाँ पर आप दूसरी जो भी स्टाइल्स आप लेना चाहें वो आप चूज कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि आप इसका बैकग्राउंड कलर वगैरह पूरे पेज पर आप जो भी चूज करना चाहें कर सकते हैं। आप यहाँ पर जो भी ग्रिड है या ऊपर अगर आप देखेंगे तो बॉर्डर है, आप यहाँ से जैसा भी बॉर्डर चूज करना चाहते हैं वो भी आप यहाँ से कर पाएंगे। बॉर्डर की साइज, बॉर्डर का कलर कैसा रखना चाह रहे हैं, ठीक है, इस टाइप से अगर आपको पसंद जो भी फॉर्मेट्स हो आप चूज कर लीजिए, ओके कर देंगे। आप इस टाइप से देख पाएंगे यहाँ आपके पास वो कंटेंट आ चुका है। ठीक है, तो मैं यहाँ से इसको थोड़ा सा एक बार और छोटी साइज कर देता हूँ, अच्छे से दिखता रहेगा। इस तरीके से मैंने अपना एक डॉक्यूमेंट बना दिया। ठीक है, अब मैं इसको सेव कर रहा हूँ। सेव करने के लिए क्या करना है, नॉर्मली कंट्रोल एस नहीं करना है, आपको जाना है Templates में और यहाँ ऑप्शन है आपके पास सेव एज टेम्पलेट। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स आ जाएगा जिसमें आप अपने Templates का कोई नाम देना चाहें वो दे सकते हैं। मैं इसका नाम रख देता हूँ सपोज कि ऐसे ही ScoreShala, ठीक है, बस ScoreShala ही रख देता हूँ। तो इसके बाद इसको कौन सी कैटेगरी में डालना चाहते हैं, नन, कोई कैटेगरी है ही नहीं। आप चाहते हैं माय Templates वाली कैटेगरी में जाए या कोई दूसरी जो भी आपके पास, जैसे ड्रॉ वाले के अंदर तो एक भी नहीं था, एम्प्टी था, आप वो भी सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आप सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे मैं यहाँ पे माय Templates ले लेता हूँ, आप इसको यहाँ से सेव कर सकते हैं। इसमें एक ऑप्शन भी है वैसे सेव एज डिफॉल्ट। जब भी आप अपनी न्यू फाइल ओपन करेंगे, जब भी आप अपना Libre Office Writer ऑन करेंगे, तो ये वाली फाइल आपके सामने, ये Templates आपके सामने बाय डिफॉल्ट आ जाना चाहिए। अगर आप ऐसा चाहते हैं तो आप इसको चूज करिए, हालांकि सही नहीं है, हर बार जब खोलेंगे तो ये टेम्पलेट पे तो काम नहीं करना है, इसलिए मैं इसको अभी यहाँ से सेट एज अ डिफॉल्ट नहीं कर रहा हूँ। जैसे ही सेव बटन पे क्लिक कर दूंगा, मेरी यहाँ पर Templates जो है वो सेव हो चुकी होगी। देखना चाहता हूँ दोस्तों, सपोज मैं यहाँ से एक नई फाइल ओपन कर देता हूँ और उस वाले Templates को मैं यहाँ से बंद ही कर देता हूँ, ठीक है, और मेरा टेम्पलेट सेव हो गया, फाइल नहीं कर रहा हूँ, टेम्पलेट सेव हो चुका है। मैं यहाँ पर जाता हूँ फिर से फाइल न्यू, और न्यू में अपने पास आता है Templates. आप देखेंगे यहाँ पर जो अभी हमने एक टेम्पलेट बनाया था ScoreShala नाम से, वो यहाँ ऐड हो चुका है। ऑल कैटेगरीज में है, हालांकि मैंने इसको रखा था माय Templates में, तो माय Templates में यहाँ आपको नाम देखने को मिल चुका है। ठीक है, आप इसके ऊपर जाएंगे, डबल क्लिक कर देंगे, आपका वो ScoreShala वाले Templates ओपन हो चुकी है और इस डॉक्यूमेंट्स में आपको जो कुछ भी चेंजेस करने आप अपने हिसाब से जो भी लिखना है वो आप लिख सकते हैं। तो फॉर्मेट्स आपके पास अवेलेबल है, जो भी चेंजेस करने आप यहाँ कर सकते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट जो हम लोग यहाँ डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, वो क्या है अपने पास, इसको भी मैं कर देता हूँ दोस्तों क्लोज। तो ये अब मैंने आपको बता दिया क्या करना है, फाइल, फाइल में टेम्पलेट, टेम्पलेट में है सेव एज टेम्पलेट।
नेक्स्ट है आपके पास वो यही था कि save as template dialog box आएगा, इसमें आप यहाँ नाम लिख सकते हैं, नेम your templates, categories choose कर सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी करी भी थी यहाँ पर माय टेम्पलेट्स, और उसके बाद आप इस सेव बटन पे क्लिक कर देंगे तो वो आपका सेव हो जाएगा। Now your templates is saved and available for further use in the templates menu. Templates menu कहाँ मिल जाएगा आपको, वो टेम्पलेट ऑप्शन था आपके पास फाइल के अंदर, न्यू, न्यू के अंदर टेम्पलेट्स, या शॉर्टकट क्या है कंट्रोल प्लस शिफ्ट, इसका control plus shift plus N, ठीक है। इसी टाइप से अपडेटिंग और मॉडिफाइंग द टेम्पलेट्स, अगर आप उसमें कोई चेंजेस करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, ओपन एन एग्जिस्टिंग टेम्पलेट्स, जो भी टेम्पलेट्स उसको ओपन करें, go to the file templates and manage templates. आप उसमें क्या कर सकते हैं, टेम्पलेट्स में जाएंगे, मैनेज टेम्पलेट्स पे क्लिक कर देंगे और आप उसको यहाँ से जो भी चेंजेस करना चाहते हैं, ठीक है, तो locate and select the template you want to modify, किसको मॉडिफाई करना है वो आप देख लेंगे, फाइल आपके पास आ जाएगी। इसके अलावा राइट क्लिक ऑन इट, आप उसके ऊपर राइट क्लिक कर सकते हैं, इसके अंदर आपके पास ऑप्शन है, ठीक है, एंड सेलेक्ट एडिट, आप इसमें एडिट बटन पे जा सकते हैं to open the template in the LibreOffice Writer. आप यहाँ से भी कर सकते हैं और वहां से भी कर सकते हैं, जहां से आपको पसंद हो आप चूज कर सकते हैं। क्या करना है कह रहा हूं दोस्तों, ये आपने एक फाइल बनाई, ये तो हो गई। मैं सिंपल सा क्या कर रहा हूँ, control plus shift plus N करता हूँ, ये डायलॉग बॉक्स आ रहा है, इसमें जाए, राइट क्लिक जाए और यहाँ आपके पास ऑप्शन क्या आ जाएगा, ये रहा एडिट। एडिट में जाने के बाद अगर आपको लगता है कि मैं इसके नंबर को चेंज करना चाहता हूँ, जैसे one two three four five six seven eight nine ये करना चाहता हूँ, आप सिंपल सा इसको सेव कर दीजिए, ये फाइल आपकी सेव हो चुकी है और आप इसको यहाँ से बंद कर सकते हैं। अगली बार जब आप ये फाइल ओपन करेंगे, जैसे मैं इसको भी यहाँ से कंट्रोल एन कर देता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट एन के साथ मैं यहाँ से फाइल ओपन कर रहा हूँ, तो आप देखेंगे इस बार नए वाले नंबर आपको देखने को मिल रहे हैं, मतलब मैंने उसको मॉडिफाई कर दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर उसको मॉडिफाई कर सकते हैं, ठीक है। हालांकि ये अभी पुरानी वाली फाइल थी, जब आप नई फाइल ओपन करेंगे तो उसमें वो नया कंटेंट आपको देखने को मिल जाएगा। कैसे किया, ठीक है, शॉर्टकट यूज कर रहा हूँ और इस तरीके से आप उसको ले सकते हैं। खैर, तो ये आपको समझ में आ गया होगा। इसी तरीके से नेक्स्ट है आपके पास यहाँ पर वही अपडेट द स्टाइल, फॉर्मेटिंग और एनी कंटेंट जो भी आप चेंजेस करना चाहें आप कर सकते हैं उसके अंदर, ठीक है। तो क्या करा मैंने यहाँ पर, तो ये जो फाइल ओपन करी थी इसके अंदर भी आप यहाँ पर क्या करेंगे, फाइल, फाइल के अंदर आपने जो भी चेंजेस करना आप कर सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर जाने के बाद मैं इसके अंदर जाके कर देता हूँ जो भी नंबर थे, या सपोज कि ScoreShala के बीच में मैं डैश लगाना चाहता हूँ, इसका मैं कलर बदलना चाह रहा हूँ, क्या करूंगा मैं यहाँ से सपोज इस टेक्स्ट का कलर बदलना है तो यहाँ से जाकर के ले लेता हूँ मैं सपोज यहाँ पर ब्लू, और ये जो आपके पास बैकग्राउंड कलर है फॉर्मेट के अंदर क्या था अपने पास में, यहाँ पर एक ऑप्शन था पेज स्टाइल। पेज स्टाइल में हमने यहाँ पर क्या करना था, बैकग्राउंड में पेज एरिया, पेज और ये रहा आपका एरिया, ठीक है। तो यहाँ पर आप जो भी लाइट कलर चूज करना चाहें कर सकते हैं, अप्लाई देन ओके। ये आपके पास था। क्या करेंगे, फाइल में जाएंगे, ठीक है, टेम्पलेट्स में जाएंगे, यहाँ आपके पास है मैनेज टेम्पलेट्स, इस पे जाएंगे, ये आपके सामने आ रहा है और यहाँ से भी आप चाहें तो इसको यहाँ से, ठीक है, क्या करना था आपको एडिट जो भी, या फिर आप यहाँ से इसको अपडेट कर सकते हैं। जैसे ये रहा आपके पास मैनेज, यहाँ से भी आप कर सकते हैं। खैर, तो इस तरीके से हम यहाँ पर उसको जो भी आप अपडेट या मैनेज करना चाहें, एडिट करना चाहें कर सकते। खैर नेक्स्ट हम लोग यहाँ आ जाते हैं। खैर इसको मैं कर देता हूँ फिर से बंद, यहाँ आ जाता हूँ। इसके बाद आपके पास क्या है, ये हमने देख लिया इसको मॉडिफाई करके। इसी तरीके से नेक्स्ट है आपके पास, खैर ये जैसे मैंने इसको चेंज किया, एक चीज और थी इसके अंदर वैसे मैंने मेंशन कर रखा है। अगर आपको लगता है वो वाला पड़ा रहने देना चाहते हैं और आप चाहते हैं इसमें कुछ नया हो तो फिर से वही कर सकते हैं। आप क्या करेंगे, फाइल में जा सकते हैं, Templates में जा सकते हैं और सेव एज Templates कर सकते हैं और इसका आप कोई भी नाम रख सकते हैं। जैसे मैं इसमें जाके इसका नाम रखना चाहता हूँ, सपोज एस, या इसको लिख देता हूँ इसको शाला न्यू, ठीक है, न्यू रख देता हूँ और इसको मैं सेव कर देता हूँ। अगर आप अभी देखें कंट्रोल शिफ्ट एन करके, तो इस बार मैंने अभी तक दो बना रखे हैं, ठीक है। एक उसको मॉडिफाई किया था नंबर्स के लिए और मैंने यहाँ पर एक नया और क्रिएट कर दिया, तो मैंने एक Templates बना दिया है, ठीक है, जिसमें जो भी चेंजेस आपको रखने हैं आप रख सकते हैं। मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। अब नेक्स्ट अपने पास क्या है दोस्तों, अपडेट हो चुका है, मॉडिफाई हो चुका है। इसके अंदर ये save the template after making your changes, save the document, ठीक है। यू कैन आइदर ओवरराइट कर सकते हैं या फिर आप उसकी फाइल को ओवरराइट करने के साथ साथ आप चाहें तो कोई नया टेम्पलेट भी क्रिएट कर सकते हैं। इसी टाइप से आपके पास आता है Managing Templates. इसके लिए क्या करेंगे आप, सिंपल सा है, Templates में जाएंगे, मैनेज Templates, और यहाँ से select the template and use the options to renaming और डिलीटिंग, तो आप वो भी कर सकते हैं, या इस पे राइट क्लिक करके आपको जो भी आपके पास टेम्पलेट है उस पर राइट क्लिक करके आपके पास ऑप्शंस हैं, आप open, edit, save as default या ऐसे एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। एक्सपोर्ट का मतलब क्या है, you can also export a template by selecting it in the manage templates window then using the export option. तो आप यहाँ से इसको भेजना चाहते हैं, एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे कुछ ऑप्शंस थे जो भी हम लोग यहाँ डिस्कस कर रहे थे। आई होप दोस्तों ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई कि प्रैक्टिकली मैंने आपको सारी चीजें बता दी है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग एक बार इतना ही देख लेते हैं, बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.